Hello friends, welcome to my channel Maverick Guru. Friends, NEET 2022 का Admit Card आ चुका है। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में मैं ऐसे ऐसे पॉइंट डिस्कस करूंगा जो कहीं ना कहीं आपके रिजल्ट को प्रभावित करते हैं। मेयरली पढ़ लेने से आपने बहुत अच्छी पढ़ाई की, लेकिन exam के दिन या एग्ज़ाम हॉल में अगर आपने ये सारी गलतियां कर दी तो फिर कीड़े कराए पे पानी फिर जाता है। क्या है वो पॉइंट, हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। कोशिश ये करिएगा वीडियो से वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि मेरे वीडियो का यही मकसद होता है कि एक एक पॉइंट जो आपको बताया जाए वो जेन्युइन बताया जाए। ठीक है, तो कौन कौन से ऐसे पॉइंट है from exam day to exam hall. ठीक है, पहली बात, सिक्सटीन्थ को आपको लेट नाइट स्टडी नहीं करनी है, वरना क्या होता है बच्चे लेट नाइट स्टडी करते हैं और वो फिर लेजी फील करते हैं exam के दौरान, और बहुत सारे बच्चों को हेडेक की प्रॉब्लम हो जाती है जिससे उनका क्वेश्चन पेपर बेकार हो जाता है। लेट नाइट स्टडी सिक्सटीन को नहीं करनी है किसी भी हालत में। सेवनटीन्थ को मॉर्निंग में ये मत करिएगा कि सारी चीज़ें एक साथ लपेटने की कोशिश करिएगा कि फिजिक्स का भी रिवाइज कर दे, केमिस्ट्री भी रिवाइज कर दें, बायोलॉजी भी रिवाइज कर दें एक एक घंटे में। इस तरह का चीज़ें मत करिएगा, जो भी करना हो वो अभी कर लीजिए, क्योंकि फिर कंफ्यूज हो जाएंगे, सारी चीज़ें मिक्सअप हो जाएंगी, ये मत करिएगा। तीसरा इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब आप एग्ज़ाम सेंटर की डिटेल आपको पता होगी, एग्ज़ाम सेंटर के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन ले लीजिए, कहाँ है एग्ज़ाम सेंटर, कितना आपके यहाँ से दूर है। एग्ज़ाम सेंटर को एक दिन पहले विजिट कर दीजिए, क्योंकि होता क्या है बच्चे रिपोर्टिंग टाइम में पहुंच नहीं पाते हैं, बहुत सारे बच्चों के साथ ऐसा होता है। तो इस चीज़ से बचने के लिए, अवॉइड करने के लिए आपको एग्ज़ाम सेंटर के बारे में पूरी डिटेल होनी चाहिए। एग्ज़ाम सेंटर अगर अदर सिटी में है तो आपको अगर 400-500 किलोमीटर की डिस्टेंस है तो एक दिन पहले आप अप्रोच करिए पेरेंट्स के साथ, क्योंकि होता यही है मैक्सिमम बच्चों के साथ कि वो बहुत अच्छी पढ़ाई होने के बावजूद भी कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है जब वो एग्ज़ाम सेंटर में रिपोर्टिंग टाइम के दौरान नहीं पहुंच पाते, फिर वहाँ पे उनको प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, फिर वहीं पे कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है। और जिस तरह से आपका कॉन्फिडेंस लूज हो जाएगा उस हिसाब से आप क्वेश्चन पेपर भी डर डर के करेंगे, और डर डर के करेंगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। ये तो रही बात एग्ज़ाम सेंटर तक जाने की। जहाँ तक बात है एग्ज़ाम सेंटर में अगर आप पहले पहुंच जाते हैं तो डिस्कशन फाल, फालतू का डिस्कशन मत करिएगा। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो एक एक क्वेश्चन डिस्कस करने लगते हैं, एक एक यूनिट डिस्कस करने लगते हैं, इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा, इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा। और कहीं पर भी आपको ऐसा लगा कि कोई बच्चा आपके क्वेश्चन को क्रॉस कर दिया या उसने बताया कि नहीं इसका ये आंसर है, इसका ये आंसर है, और आपके दिमाग में कन्फ्यूज़न बैठ गया, तो फिर वो कन्फ्यूज़न आपके एग्ज़ाम हॉल में भी रहेगा। तो फर्जी का डिस्कशन मत करिएगा वहाँ पे, केवल कंसंट्रेट करिएगा अपने एग्ज़ाम पे।
इसके बाद इंपॉर्टेंट बात यह है कि एग्ज़ाम हॉल में अगर आप जा रहे हैं तो प्रॉपर ड्रेस कोड के साथ जाइए, क्योंकि ड्रेस कोड में भी फिजिकल फ्रिस्किंग की रिस्क होता है। अगर आप ड्रेस कोड सही से पहन के नहीं जाएंगे, जो भी एनटीए ने डिसाइड किया है, तो फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो प्रॉपर ड्रेस कोड के साथ ही जाइएगा, प्रॉपर टाइम टाइमिंग देख लीजिएगा, reporting time, exam hall enter time, जो भी टाइमिंग है सारी आपको दी, दी रहती है, वो आप दे के ही जाइएगा, ठीक है। इसके अलावा एग्ज़ाम हॉल में जब आप जाते हैं तो प्री डिफाइंड टारगेट लेके मत जाइएगा कि भैया हमको 650 करने हैं या फिर हमारे टेस्ट सीरीज में 680 आ रहे हैं तो हमको इतने करने ही करने, मत करिएगा ये। पहले में पहले भी मैंने बता रखा है ये कि एग्ज़ाम सेंटर में जाने से पहले प्री डिफाइंड टारगेटेड मत ले जाइए किसी भी सब्जेक्ट का इंडिविजुअल, ना ही फिजिक्स का, ना केमिस्ट्री का, ना बायोलॉजी का, कि भाई बायोलॉजी में हमको 350 करने हैं। किस तरह से क्वेश्चन पेपर आता है, जिस तरह से क्वेश्चन पेपर आएगा उस तरह से आपका क्वेश्चन होगा। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। इसके अलावा ओ एम आर सीट में फिलिंग में कोई गलतियां ना करिएगा। Roll number, registration number, date of birth, male female gender, या फिर जो भी डिटेल होती है कैटेगरी, ये कोई भी डिटेल ध्यान से फिलअप करिएगा, बबलिंग सही से करिएगा, ठीक है। क्योंकि अगर यहाँ पर भी आपको प्रॉब्लम हो गई, उसके बाद एग्जामिनर आएगा, आपको बोलेगा ये कर दिया, ये कर दिया, ये कर दिया, और आपका क्वेश्चन पेपर भी अच्छा जाता रहेगा, तो फिर आपका कॉन्फिडेंस लूज हो जाएगा। आप फिर कहोगे कि यार मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी, मेरा क्या होगा, फिर आप टेंशन में हो जाओगे, ठीक है। ऐसा बहुत सारे बच्चों के साथ होता है, ये मत करिएगा। उसके बाद जब क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट करने की कोशिश करिएगा तो सबसे पहले ईजीएस्ट पार्ट को अटैम्प्ट करिएगा, चाहे वो आपके लिए फिजिक्स हो या फिर केमिस्ट्री हो या फिर बायोलॉजी हो। मेरे हिसाब से पहले बायोलॉजी करनी चाहिए, देन केमिस्ट्री, देन फिजिक्स. होता क्या है कि अगर आपका कमांड फिजिक्स में नहीं है और आपने फिजिक्स पहले अटैम्प्ट करने की कोशिश की तो फिजिक्स में बहुत ज़्यादा टाइम दे देते हैं आप। बहुत ज़्यादा टाइम देने की वजह से, क्योंकि फिजिक्स में होते हैं न्यूमेरिकल और उसको करने पड़ते हैं, ठीक है। तो फिजिक्स में अगर आप ज़्यादा टाइम दे देंगे तो फिर केमिस्ट्री और बायोलॉजी जो कि ईजीएस्ट पार्ट है उसमें आप समय नहीं दे पाएंगे। तो बेटर ये होता है कि बायोलॉजी को आप 40-50 मिनट में अगर आप कर लेते हैं, पूरी कर लीजिए, फिर केमिस्ट्री को भी जितने टाइम में कर लेते हैं, फिर जो भी बचा टाइम है, क्योंकि एक्स्ट्रा टाइम आपको 20 मिनट्स का मिलेगा इस बार, तो ट्वेंटी जो एक्स्ट्रा टाइम है उसको आप फिर फिजिक्स में पूरा दीजिए अपने हिसाब से, क्योंकि यहाँ पे वेटेज मैटर करता है कि बायोलॉजी का वेटेज सबसे ज़्यादा है और यहाँ पे इंडिविजुअल कट ऑफ होता नहीं है। तो फोकस ये करिए कि मैक्सिमम स्कोर आएंगे कैसे, उस पर फोकस करिए, रादर देन ये कि नहीं भाई हम फिजिक्स ही पहले अटेम्प्ट करेंगे केमिस्ट्री। एक पैटर्न के साथ जो भी प्रैक्टिस आपने की है टेस्ट सीरीज में वही करिएगा। वैसे मैंने तो सबको बताया कि बायोलॉजी, केमिस्ट्री, देन फिजिक्स, ये मेरी ओपिनियन है, बाकी आप अपनी सहूलियत के हिसाब से कर सकते हैं। इसके बाद इंपॉर्टेंट बात जो कि हमेशा बच्चे करते हैं, सिली मिस्टेक।
ए की जगह बी, बी की जगह सी, सी की जगह डी लगाने का। मीन्स क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन है उन्होंने सी लगा दिया, क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन है उन्होंने डी लगा दिया था ए। ये इस तरह की गलतियों को अवॉइड कैसे कर सकते हैं? जैसे ही आपने क्वेश्चन पेपर किया, कोई भी एक पर्टिकुलर क्वेश्चन, सपोज करिए क्वेश्चन नंबर टेन आपने किया, क्वेश्चन नंबर टेन करिए, उसका आंसर आ गया, आपने उसका बबलिंग तुरंत देख के उस पर्टिकुलर रो में जाके आपने बबलिंग कर दी, ठीक है, देख के ध्यान से। इस तरह का बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं कि पूरा क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कर लेते हैं, उसके बाद फिर बबलिंग स्टार्ट करते हैं। इसमें दिक्कत क्या है कि अगर एक भी क्वेश्चन का आंसर अगर आपने गलत देख लिया, गलत देख लिया तो फिर वो सारा गलत होता चला जाएगा। ये प्रॉब्लम होती है इसमें। तो जैसे ही क्वेश्चन सॉल्व करें वैसे ही बबलिंग करिए, बेस्ट आइडिया होता है। इसके बाद क्वेश्चन पेपर को जब भी आए तो ओवर कॉन्फिडेंस होके मत देखिएगा कि भैया आपने दो चार क्वेश्चन देखे, आपने कहा बहुत हलवा क्वेश्चन पेपर है, चलो यार ये तो बहुत आसानी से होगा, ओवर कॉन्फिडेंस में आ गए। नहीं, अच्छा हो या टफ हो या मीडियम हो, जैसा भी क्वेश्चन पेपर हो, उसके हिसाब से with confidence, not over confidence, आप उसको क्वेश्चन पेपर आराम से करिए। क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चंस को पढ़ने की प्रॉब्लम मैक्सिमम बच्चे गलतियां करते हैं। क्वेश्चन को सही से पढ़ा नहीं, प्री डिफाइंड जो उनके दिमाग में आंसर होता है वही डाल दिया। होता क्या है, चाहे कोई भी क्वेश्चन पेपर हो, आपने देखा होगा बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो रिपीटेड होते हैं, केवल डिजिट का चेंज होता है और कुछ तो बिल्कुल रिपीटेड होते हैं, ठीक है। तो ध्यान से पढ़िएगा कि क्या रिपीटेड क्वेश्चन है या डिजिट का चेंज है, उसके बाद ही आंसर करिएगा। कभी-कभी क्या होता है कि आपने कहा कि ये वाला क्वेश्चन तो हमने किया है, ये तो वही वाला है, वहाँ पे पॉइंट फाइव की जगह पे पॉइंट सिक्स लिखा रहता है, ठीक है, फॉर एन एग्जाम्पल, और आपने उसी के हिसाब से कैलकुलेशन किया कि भैया इसका कैलकुलेशन तो ट्वेंटी फाइव ओम आ रहा है, ट्वेंटी फाइव ओम आपने डाल दिया, लेकिन उसका आंसर आएगा ट्वेंटी सिक्स ओम। तो ये गलतियां क्यों होती हैं? क्योंकि आपने ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ा नहीं है। क्वेश्चन को रीड ज़्यादा करिए, आंसर निकालने में समय नहीं लगेगा। अगर आप क्वेश्चन को बार एक बार रीड करेंगे, फिर क्वेश्चन करने लगेंगे, फिर दूसरी बार रीड करेंगे, फिर क्वेश्चन करेंगे, एक ही बार में एक बार या दो बार शुरुआत में आप उसको रीड कर लीजिए, नहीं समझ में आ रहा है वो पॉइंट नोट करते रहिए, उसके बाद फिर उसको अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए। रात दिन की, जैसे मैंने कहा कि बार बार क्वेश्चन को पेपर करना, बार बार सॉल्व करना, इस तरह का आ, नहीं करना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट बातें हैं, ये ध्यान में रखेंगे आपका तो सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि मेरली पढ़ लेने से या सब कुछ आता है उसके बाद भी बच्चे गलतियाँ करते हैं, उसके बाद भी सिली मिस्टेक करते हैं, उसके बाद भी एग्ज़ाम सेंटर में जाने से पहले ये सारी गलतियाँ कर देते हैं, जिसकी वजह से उनका कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस लूज़ हो जाता है और कॉन्फिडेंस लूज़ होने की वजह से उनका उनका मार्क्स कम हो जाता है और कभी-कभी क्या होता है कि बच्चों का सिलेक्शन भी रुक जाता है। तो ये सारी गलतियाँ बिल्कुल मत करिएगा और प्रिपेयर करिए अपने आप को मैक्सिमम जितना कर सकते हैं। बायोलॉजी में जितना रिवीजन कर सकते हैं, केमिस्ट्री में जितना रिवीजन करते हैं, फिजिक्स में जितने फार्मूला आपको आ सकते हैं रिवाइज करिए और उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल लगाइए। दो से पाँच बीस के बीच में एक दो टेस्ट सीरीज कर लीजिए। That's all.